Hello friends, good morning to all. This is our YouTube channel तैयारी beginners की। तो आज है second Feb twenty twenty daily current affairs with static G K हम डिस्कस करेंगे। टुडे डिस्कशन टॉपिक हमारे पर डे की तरह रहेंगे motivation quote, one liner news, detail current news रहेगी। स्पेशल नॉलेज में State Bank of India S B I bank को हम डिस्कस कर लेंगे। स्टेट के अंदर हम तमिलनाडु स्टेट को डिस्कस करेंगे। Okay, exam oriented ten most important questions and answers रहेंगे जो सभी एग्जाम्स के लिए फ्रूटफुल रहेंगे। Static gk में हम गूगल के बारे में, आप गूगल सभी लोग यूज़ करते हैं, गूगल क्रोम वगैरह, तो हम गूगल के बारे में बताएंगे कि गूगल की स्थापना, हेडक्वार्टर, किसने किसने स्थापना की, वो सब हम बताएंगे। आपको वीडियो पूरा वॉच करना है एंड तक। ओके, मोटिवेशन कोट देख लेते हैं। दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं, एक वो जो दुनिया के अनुसार खुद को बदल लेते हैं और दूसरे वो जो खुद के अनुसार दुनिया को बदल लेते हैं। अब ये बातें आप खुद अपने आप पर इम्प्लीमेंट करो कि आप क्या चाहते हो, क्या चाहते हो कि आपको दुनिया बदल दे या आप अपनी दुनिया बदल दो। तो ये आपको ही डिसाइड करना है, इसमें समझाने के लिए कुछ भी नहीं है। आप खुद सोचिए इस बात को कि आप किस तरह के लोग बनना चाहते हैं, दुनिया के अनुसार बनना चाहते हैं या दुनिया को अपने अनुसार बनाना चाहते हैं। ठीक है, I hope आपको समझ में आ गया होगा। वन लाइनर न्यूज़ में देख लेते हैं। फर्स्ट न्यूज़ जो रहेगी अर्थव्यवस्था से रहेगी। दो सरकारी बैंक कौन से हैं जिन्होंने दिसंबर दो हज़ार उन्नीस में डिजिटल लेन देन के मामले में अच्छा प्रदर्शन किया? तो वो है बैंक ऑफ महाराष्ट्र और भारतीय स्टेट बैंक। और भारतीय स्टेट बैंक के बारे में पूरी डिटेल आपको बॉटम में मिल जाएगी। ओके, तो पूरा वॉच करना वीडियो आपको, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष दो हज़ार उन्नीस में विश्व बैंक के ease of doing business ranking में भारत किस स्थान पर रहा है? तो वर्ल्ड बैंक ने ईज ऑफ डूइंग बिजनेस मतलब कि जो जहाँ पर बिजनेस आसानी से कर सकते हैं उसमें भारत हमारा रहा है तिरसठवें स्थान पर। तो बहुत अच्छा है, ये स्थान नहीं है। अब विश्व बैंक की बात करेंगे तो इसके जो मुख्य हैं वो हैं डेविड मालपास, ये आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाता है। वॉशिंगटन डी सी में इसका हेडक्वार्टर आपको मिल जाएगा। कल हमने विश्व बैंक को डिस्कस किया था मे बी, ठीक है। अंतर्राष्ट्रीय क्वेश्चंस जो रहेंगे वो देख लेते हैं। विश्व स्वास्थ्य संगठन ने किस नए विषाणु को अंतर्राष्ट्रीय चिंता की सार्वजनिक स्वास्थ्य आपातकाल स्थिति के रूप में घोषित किया है? तो कोरोना वायरस को उन्होंने आपातकाल की स्थिति के रूप में घोषित कर दिया है। ठीक है, अब डब्ल्यू एच ओ की जो बात है तो उसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है, डब्ल्यू एच ओ का हेडक्वार्टर है जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। ठीक है, राष्ट्रीय न्यूज़ देख लेते हैं। किस कंपनी ने पत्र माध्यम क्षेत्र में साक्षरता फैलाने के लिए इंटरन्यूज़ संगठन के लिए एक लाख डॉलर अनुदान देने की घोषणा की है? तो वो की है गूगल में, गूगल ने। अब गूगल के बारे में संपूर्ण जानकारी आपको नीचे मिल जाएगी।
उड़ान मतलब कि उड़े देश का आम नागरिक उड़ान की फुल फॉर्म होती है। योजना के तहत चुना गया दो सौ पचासवां मार्ग कौन सा है? तो वो है भुवनेश्वर वाराणसी से सीधी दैनिक उड़ान। अब बात हो रही है भुवनेश्वर की, वाराणसी की। वाराणसी तो आप जानते हैं उत्तर प्रदेश में है और इसे काशी के नाम से भी जाना जाता है, तो आपको ये बात तो आपको पता ही है, ठीक है। अब भुवनेश्वर की बात हो रही है तो आपको पता होना चाहिए। चलो उड़ीसा के बारे में थोड़ा कुछ बता देते हैं। उड़ीसा की कैपिटल होती है भुवनेश्वर, ये तो सभी को पता है, ठीक है। अब उड़ीसा का जो एक व्हीलर द्वीप है उसका नाम चेंज करके क्या कर दिया गया है, ए पी जे अब्दुल कलाम जो व्हीलर द्वीप है उसका नाम कर दिया गया ए पी जे अब्दुल कलाम द्वीप। और उड़ीसा के चांदीपुर डिस्ट्रिक्ट में अभी ब्रह्मोस मिसाइल और पिनाक मिसाइल और क्यू आर एस मिसाइल का सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था हमारे इसरो के द्वारा। तो ये भी आपके लिए करंट के पॉइंट ऑफ व्यू से क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है। उड़ीसा में हैवी वाटर प्लांट है जो कहाँ पर है, तलचर में। उड़ीसा में एक जगह है तलचर। और भीतरकनिका सिमलीपाल जो राष्ट्रीय उद्यान है वो भी आपको उड़ीसा के अंदर मिल जाएंगे, ठीक है। और देखो उड़ीसा का अगर राजकीय पक्षी आपसे पूछा गया, हालांकि नहीं पूछा जाता है स्टेट लेवल पर, पर आपके जैसे एस एस सी वगैरह उसमें पूछा जा सकता है, तो आप बताएंगे इंडियन रूरल, इंडियन रोलर जो है वो वहाँ का। और एक क्वेश्चन और उड़ीसा से इम्पोर्टेंट बन जाता है, जो एक अप्रैल होता है उस दिन को उड़ीसा दिवस और इसे उत्कल दिवस के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। और नंदनकानन जो राष्ट्रीय उद्यान है, प्राणी उद्यान है वहाँ का, तो वो किसके लिए प्रसिद्ध है? तो वो चीतों के लिए प्रसिद्ध है। जो चीते होते हैं ना, सभी को पता, टाइगर्स, उनके लिए ये प्रसिद्ध है, ठीक है। और उड़ीसा का एक और नाम था, उड़ीसा का प्राचीन नाम आप लोगों को पता होना चाहिए। ओडिशा का प्राचीन नाम था कलिंग। अब कलिंग से आप याद कर लीजिए, दो सौ इकसठ ईस्वी में जो अशोक के द्वारा जो लड़ाई की गई थी, जो युद्ध हुआ था, वो कलिंग का युद्ध कहलाता है, ठीक है। दो सौ इकसठ में जो युद्ध हुआ कलिंग का युद्ध कहलाता है, ठीक। और जो उदयगिरी रानी गुफा का निर्माण, जो रानी की गुफा है उदयगिरी रानी की गुफा, उसका निर्माण किसने करवाया था? तो उसका निर्माण करवाया था खारवेल राजा ने। तो ये क्वेश्चन एक बार आया हुआ है, वो मैंने इसको प्रैक्टिस सेट में भी देखा हुआ है, तो इसको आप याद रख लेना। और उड़ीसा का प्रथम अखबार ये हालांकि नहीं आएगा तो फिर भी हम बता देते हैं, उत्कल दीपिका जो था प्रथम अखबार था, ठीक। और अभी हम चांदीपुर के बारे में बता रहे थे, जो उड़ीसा के बालासोर जिला अंतर्गत एकीकृत परीक्षण रेंज जो है वो चांदीपुर में, यहीं पर मिसाइल्स का सफलतापूर्वक परीक्षण किया जाता है। जो भी मिसाइल्स होती है उनका परीक्षण यहीं किया जाता है। तो अब उड़ीसा से जितने भी न्यूज़ेस बन रही थी मैंने वो बता दी हैं, ठीक है।
अब जिले की अगर संख्या पूछी जाएगी तो उड़ीसा के ज़िले हैं थर्टी, और अगर विधानमंडल की बात की जाएगी तो वहाँ की विधानमंडल है एक सदनात्मक, मतलब एक सदनीय है, ठीक है। अब विधानसभा की सीटें कितनी होंगी तो वो होंगी एक सौ सैंतालीस, और लोकसभा की जो सीटें होंगी वो होंगी इक्कीस, और राज्यसभा की सीटें होंगी दस। तो डिस्ट्रिक्ट, लोकसभा, राज्यसभा, तो थर्टी, ट्वेंटी वन और टेन, ये ओडिशा का लोकसभा, राज्यसभा और डिस्ट्रिक्ट हो जाएंगे, और एक सौ सैंतालीस जो है वो विधानसभा की सीटें हो जाएंगी। ओके, अब यहाँ की नदियाँ और हम आपको बता देते हैं। जब क्वेश्चन हम बताते हैं तो हमें लगता है सब कुछ बता दें, ठीक है। महानदी, ब्रह्माणी और बैतरणी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नदियां हैं। ब्रह्माणी, बैतरणी और महानदी ये उड़ीसा की हैं। अब उड़ीसा की नदियां बताएं तो झील ना बताएं तो ये तो गलत बात होगी। तो जो रा, राज्य की झील है वो तो चिल्का, सभी को पता होगा, चिल्का झील जो है अनुसुईया कटक में है, और सारा जो झील है वो पुरी में। अब पर सारा इतनी नहीं पूछी गई है, चिल्का झील काफ़ी पूछी जाती है, खारे पानी की ये झील है, तो आपको चिल्का झील हमेशा के लिए याद रख लेनी है, चिल्का झील। महत्वपूर्ण फसलें अगर वहाँ की पूछी जाएंगी तो अब उड़ीसा है तो उसमें चावल, तिलहन और दालें, जूट, गन्ना, नारियल, हल्दी और मूंगफली जो है वो यहाँ की। अब आपको चावल से याद रहना चाहिए कि अब ये क्वेश्चन तो बनता ही बनता है, केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? केंद्रीय चावल शोध संस्थान कहाँ स्थित है? तो वो है कटक में। ये क्वेश्चन तो एग्जाम में आना ही है। क्वेश्चन ये भले ना आए कि ओडिशा की राज्य ओडिशा राज्य की मुख्य फसलें क्या हैं, तो वो आप हो सकता नहीं आए, पर आपको ये ज़रूर क्वेश्चन मिल जाएगा कि केंद्रीय चावल शोध संस्थान स्थित कहाँ है, तो वो है कटक के अंदर। ओके, तो अब देख लेते हैं नेक्स्ट न्यूज़ क्या रही है। हम्म राज्य में कौन से राज्य में आ, एक मिनट, कुछ टाइपिंग मिस्टेक है। मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को उच्च गुणवत्ता वाले, क्या है क्वेश्चन, ये क्वेश्चन ही नहीं समझ में आ रहा। अच्छा एक मिनट एक मिनट, किस राज्य ने, अब आ गया क्वेश्चन, टाइपिंग मिस्टेक हो गई थी स्टूडेंट्स। किस राज्य ने मुंबई में जवाहरलाल नेहरू पोर्ट को उच्च गुणवत्ता वाले केले की, मतलब जो बनाना होते हैं उनकी आठ सौ नब्बे मीट्रिक टन की पहली खेप भेज दी है, तो वो भेजी है आंध्र प्रदेश ने। अब आंध्र प्रदेश की बात हो रही है तो आंध्र प्रदेश के बारे में थोड़ा बात ना करें तो सही नहीं होगा। तो आंध्र प्रदेश के बारे में, आंध्र प्रदेश की अब जो करंट में न्यूज़ बनेगी वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनेगी कि ऐसा कौन सा राज्य है जिसकी तीन राजधानियाँ घोषित कर दी गई हैं, तो वो है हमारा आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश की अभी है हैदराबाद, प्रस्तावित थी दो हज़ार चौबीस में अमरावती हो जाएगी, पर अब अमरावती, विशाखापत्तनम और कुरनूल, ये तीन राजधानियां जो हैं वो आंध्र प्रदेश के अंदर हो जाएंगी। और एक क्वेश्चन और करंट का आंध्र प्रदेश से बनेगा, इन्होंने अपनी विधान परिषद को भंग कर दिया है, तो यहाँ पर भी अब एक सदनीय विधानमंडल हो गया है। ठीक है, वाई एस जगनमोहन रेड्डी जो हैं वो आंध्र प्रदेश के सी एम हैं। ठीक है, और आंध्र प्रदेश से एक क्वेश्चन तो हमेशा ही बनता है कि इसकी जो गठन हुआ, भाषा के तौर पर गठन होने वाला ये पहला राज्य है, नाइनटीन फिफ्टी फोर में इसका गठन हुआ। तो ये भाषा के तौर पर आधिकारिक रूप से गठित होने वाला पहला राज्य था। ठीक है, अब इसकी अगर सर्वोच्च चोटी पूछ ली जाएगी तो वो महेंद्रगिरी है, और यहाँ की भी फसल चावल है। ठीक, तो अब आपको इतनी समझ में आ गई होंगी बातें। और सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र नामक जो कृत्रिम भू उपग्रह प्रक्षेपण केंद्र है वे भी हरिकोटा में है, जो कि आंध्र प्रदेश के अंदर आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आर्थिक सर्वेक्षण नाइनटीन ट्वेंटी का विषय क्या रहा है? आर्थिक सर्वेक्षण दो हज़ार उन्नीस से बीस का विषय क्या रहा? तो वो रहा enable markets promotes pro business policies and strengthen trust in the economy. तो इसको आपको नोट कर लेना है। आर्थिक सर्वेक्षण ट्वेंटी नाइनटीन ट्वेंटी का विषय क्या रहा? Enable markets promote pro business policies and strengthen trust in the economy. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नवरसा टुडे नवरसा दुड्डे विश्व फिल्म महोत्सव का आयोजन आठ से नौ फरवरी को किस शहर में किया जाएगा? तो ये किया जाएगा मुंबई में। अब मुंबई क्या है? महाराष्ट्र की कैपिटल है। अब मुंबई से क्या क्वेश्चन बनता है अभी, तो यही बनेगा, वहाँ पर जो सी एम है वो कौन है? तो वो है उद्धव ठाकरे जी। ठीक है, और उद्धव ठाकरे जी यहाँ के सी एम है और ये शिवसेना पार्टी से आते हैं, तो ये तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो ही गया। अब इन्होंने क्या किया है, अभी करंट में एक न्यूज़ है कि जो हमारा संविधान की प्रस्तावना है, प्रियम्बल जो है हमारी, वो सभी बच्चों के लिए, जो भी स्कूली छात्र हैं उन सभी बच्चों के लिए पर डे पढ़ने, प्रेयर के साथ पढ़ने के लिए अनिवार्य कर दिया है। ठीक है, और ये ऐसा करने वाला ये पहला राज्य है जो संविधान की प्रियम्बल है, जो प्रस्तावना है। ठीक है, तो ये जो प्रस्तावना संविधान की है वो उन्होंने कॉमन कर दी है सभी बच्चों के लिए। तो ये तो मुंबई से एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया। अब मुंबई को सपनों की नगरी कहते हैं, ये तो सभी लोग जानते हैं। ठीक है, और मुंबई से जो अजंता, एलोरा, एलिफेंटा केव्स हैं वो मुंबई के अंदर आपको मिल जाएंगी, तो ये आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया। और जो कार्ले की गुफाएं हैं वो भी मुंबई में ही आपको मिलेंगी। शिवाजी उत्सव और गणेश उत्सव जो मनाया जाता है वो भी महाराष्ट्र में मनाया जाता है। अब तो सभी जगह मनाए जाने लगा है, पर मोस्टली जो यहाँ की शुरुआत हुई थी वो वहीं पर हुई थी, गणेश महोत्सव की शुरुआत। और किसके द्वारा की गई थी? तो वो की गई थी बाल गंगाधर तिलक के द्वारा। बाल गंगाधर तिलक के द्वारा गणेश महोत्सव की शुरुआत की गई थी। तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया, ठीक है। और इसका अगर राजकीय पक्षी पूछ लिया गया तो इम्पीरियल कबूतर जो होता है वो राष्ट्रीय पक्षी होता है। ओके, और मराठी और हिंदी यहाँ की लैंग्वेज है जो ऑफिशियल लैंग्वेज है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑस्कर पुरस्कार के समारोह में ऑर्केस्ट्रा का कार्यभार संभालने वाली पहली महिला कौन है? तो वो पहली महिला है अमीर नून, और ये आयरिश संगीतकार हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के अगले पुलिस महानिदेशक कौन बने हैं? तो ये बने हैं हितेश चंद्र अवस्थी। तो उत्तर प्रदेश की बात हो रही है तो उत्तर प्रदेश के अंदर जो डी जी पी बने हैं वो बने हैं हितेश चंद्र अवस्थी। अभी तक कौन थे ये आप कमेंट बॉक्स में मेंशन करके बताएंगे। I hope सभी को पता होगा कौन थे अभी तक, ठीक है। तो अब उत्तर प्रदेश की बात करेंगे तो उत्तर प्रदेश में जो कैपिटल है सभी को पता है, लखनऊ है, ठीक है। और इसको उत्तर प्रदेश को पहले यूनाइटेड प्रोविंस या संयुक्त राष्ट्र के नाम, संयुक्त प्रांत के नाम से जाना जाता था, ये तो सभी पता है। और यहाँ की जो द्विसदनात्मक विधानमंडल है, उत्तर प्रदेश की जो विधानमंडल है वो द्विसदनात्मक है, और इसमें जो विधानसभा सदस्यों की संख्या है वो है चार सौ तीन प्लस एक, अगर एंग्लो इंडियन को मिला देंगे तो तो भारत में ये सबसे अधिक हो जाती है। विधान परिषद की अगर बात करेंगे तो निन्यानवे प्लस वन हंड्रेड जो है विधान परिषद के सदस्य, ये भी भारत में सबसे अधिक है। लोकसभा सीटें जो हैं वो अस्सी हैं, ये भी भारत में सबसे अधिक हैं। और राज्यसभा की इकतीस सीटें हैं, ये भी भारत में सबसे अधिक हैं। अब उत्तर प्रदेश में तो सभी लोग हैं, हम ही लोग उत्तर प्रदेश में ही हैं, उत्तर प्रदेश के बच्चे में भी वीडियो वॉच करते हैं। तो उत्तर प्रदेश के बारे में जो बेसिक जानकारी है वो आप सभी को पता होना चाहिए। जो उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है वो है बारहसिंगा, ओके। और यहाँ की जो राजकीय चिन्ह है वो है मछली और तीर कमान, ठीक है। और अगर स्थापना दिवस पूछा जाएगा तो आप बताएंगे एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन, ओके। अब एक क्वेश्चन बन सकता है कि उत्तर प्रदेश या किसी भी राज्य की प्रथम महिला राज्यपाल कौन थी? तो वो थी श्रीमती सरोजिनी नायडू जी। और प्रथम मुख्यमंत्री अगर उत्तर प्रदेश के पूछे जाएंगे तो गोविंद वल्लभ पंत, और इन्हीं के नाम से एक रिजर्वॉयर भी है गोविंद वल्लभ पंत सागर, तो वो भी आपको याद रखना है। और जो परमाणु विद्युत परियोजनाएं हैं उसमें जो नरोरा एटॉमिक पावर स्टेशन है जो कि बुलंदशहर में है नरोरा में, तो वो हमारे यहाँ की पावर स्टेशन है। और अगर सुपर ताप विद्युत परियोजना पूछी जाएगी तो वो आपको मिलेगी सिंगरौली में, ठीक है।
और सबसे अधिक जनसंख्या वाला जो जिला है हमारे उत्तर प्रदेश में वो है इलाहाबाद, लगभग पचास लाख व्यक्ति वहाँ निवास करते हैं ऐसा माना जाता है। और सबसे कम जनसंख्या वाला जिला जो है वो है महोबा। तो ये उत्तर प्रदेश से जानकारी, इतनी बेसिक जानकारी है, ये सभी को पता होनी चाहिए। अगर हमारे उच्च न्यायालय की बात करेंगे तो वो हमारा इलाहाबाद में है। अगर इसकी बेंच की बात करेंगे या खंडपीठ की बात करेंगे तो वो हमारे लखनऊ में आपको मिल जाएगी। जो इसकी ब्रांच है अलग, वो आपको लखनऊ मिलेगी। और इलाहाबाद जो हाई कोर्ट है उसकी स्थापना कब हुई थी, तो वो हुई थी अठारह सौ छियासठ में। अब आपके दिमाग में विलिंग करना चाहिए कि इलाहाबाद हाई कोर्ट उसमें चीफ जस्टिस कौन है इस समय, तो वो है गोविंद माथुर जी वर्तमान में। तो ये भी आपके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो गया। ओके, और उत्तर प्रदेश से जो नौ सौ बारह महिलाएं हैं प्रति हज़ार पुरुष पर, अगर घनत्व की बात करेंगे तो आठ सौ उनतीस व्यक्ति हैं पर वर्ग किलोमीटर में। ओके, प्रति वर्ग किलोमीटर में। आ, और अगर कितने क्वेश्चन बनते हैं उत्तर प्रदेश से बेसिक, अगर साक्षरता पूछी जाएगी तो वो सड़सठ पॉइंट सात परसेंट है। ओके, जितना हम बता सकते हैं उतना हम बता देते हैं। अगर जनसंख्या वृद्धि दर पूछी जाएगी तो बीस पॉइंट दो परसेंट जो होती है वो उत्तर प्रदेश की जनसंख्या वृद्धि दर होती है। ये क्वेश्चन आप उठा के देख सकते हैं, कई बार आया हुआ है। यूपी पुलिस के एग्जाम का तो फेवरेट मतलब ये क्वेश्चन है, कई बार आया हुआ है। दो हज़ार अठारह में भी आया था, उन्नीस में भी आया था, ठीक है। और सबसे ज़्यादा बारिश अगर पूछी जाएगी तो वो होती है गोरखपुर ज़िले में, और सबसे कम बारिश अगर पूछी जाएगी तो वो होती है मथुरा ज़िले में। ओके, और यहाँ पे जो वीरहा, रसिया, आला जो होते हैं वो यहाँ के उत्तर प्रदेश के सुप्रसिद्ध लोकगीत होते हैं। और अगर पहला ऊनी वस्त्र उद्योग सॉरी अगर पहला वस्त्र उद्योग पूछा जाएगा तो वो कानपुर में अवस्थित किया गया था अठारह सौ छिहत्तर में। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। और विश्व का सबसे बड़ा स्कूल जो है वो सिटी मॉन्टेसरी स्कूल है जो कि लखनऊ में है। इसमें पाँच हज़ार बच्चे एडमिशन लेते हैं एक बारी में, ऐसा आंकड़ा कहता है। तो विश्व का सबसे बड़ा अब बड़ा जो सिटी मॉन्टेसरी स्कूल है वो लखनऊ में है। तो ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए हो जाता है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना किसने की थी? मदन मोहन मालवीय जी ने। और कहाँ पर की थी? वाराणसी में, ठीक है। अब इतना उत्तर प्रदेश से हमने बता दिया, तो ये सब आप वीडियो दो बार आप देख सकते हैं, जिससे क्या होगा कि आपका बेनिफिट होगा और आप अगर बार बार सुनेंगे तो आपको याद हो जाएगा। ओके, अटलांटिक के पार तीन हज़ार मील की यात्रा खत्म करके समुद्र को पार करने वाला पहला बधिर व्यक्ति कौन है? तो वो है मो ओ ब्रायन। ये साठ वर्षीय महिला हैं। ठीक है, तीन हज़ार मील की यात्रा, ये बधिर हैं। बधिर मतलब बोल नहीं सकती। ठीक, खेल से संबंधित न्यूज़ देख लेते हैं। पहली हॉकी खिलाड़ी जिन्होंने प्रतिष्ठित world game athlete of the year पुरस्कार जीता, तो वह कौन है? रानी रामपाल जी। ये भारतीय हॉकी संघ की कप्तान हैं। तो ये बहुत ही सम्माननीय बात है कि ये हमारा एक तो क्वेश्चन ये बन सकता है कि हॉकी संघ की कप्तान कौन है, तो वो है रानी रामपाल। और इन्हें कौन से पुरस्कार से नवाजा गया है? तो world game athlete of the year के पुरस्कार से इन्हें नवाजा गया। अब जो भी क्वेश्चंस हुए हैं उनसे संबंधित न्यूज़ को देख लेते हैं। तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई। स्थापना हुई थी एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। भारत सरकार द्वारा सोवरेन गोल्ड बॉन्ड योजना किस वर्ष शुरू की गई थी? तो दो हज़ार पंद्रह में। कृषि एवं प्रसंस्कृत खाद्य उत्पाद निर्यात विकास प्राधिकरण की स्थापना कब हुई? उन्नीस सौ छियासी में। मुख्यालय अगर पूछा जाएगा तो वो मिलेगा एपीडा का मुख्यालय नई दिल्ली में। भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना कब की गई? पच्चीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को चुनाव आयोग की स्थापना की गई। मुख्यालय इसका भी नई दिल्ली में मिल जाएगा। अब चल इलेक्शन कमीशन की बात हो रही है तो आपको याद रखना है सुनील अरोड़ा जी जो हैं वो वर्तमान में हमारे चीफ इलेक्शन कमिश्नर हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व स्वास्थ्य संगठन की स्थापना कब हुई? सात अप्रैल उन्नीस सौ अड़तालीस को। मुख्यालय हमने आपको बताई दिया जिनेवा स्विट्जरलैंड में, और सात अप्रैल को ही विश्व स्वास्थ्य दिवस के रूप में मनाते हैं। अब बात करेंगे डिटेल करंट न्यूज़ की। डिटेल करंट न्यूज़ के बात करने से पहले मैं आपको बता दूं, आप हमें यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना तो भूलिएगा नहीं अगर आप पहली बार देख रहे हैं, क्योंकि बहुत ही बेनिफिट है। हम जो भी एडिशनल फैक्ट बताते हैं, जो भी स्टैटिक पोर्शन बताते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। अगर आप वाकई में सीरियस होकर तैयारी कर रहे हैं तो आपको खुद पता होगा कि इतनी सारी न्यूज़ेस जो हम बताते हैं या जो भी स्टैटिक पोर्शन बताते हैं वो बहुत ही एग्जाम ओरिएंटेड होता है। तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है और शेयर भी कीजिए वीडियो को, और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए अगर पहली बार देख रहे हैं तो। और आप हमारे फेसबुक और इंस्टा पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप हमें हेलो और टिकटॉक पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप हमें ट्विटर और शेयर चैट अगर आप यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। आप हमें डेली मोशन अगर आप वेबसाइट यूज़ करते हैं तो वहाँ पर भी फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, और आपको अगर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करना है तो उसका पी जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से सारी क्लासेस की पी डी एफ जो है आपको आसानी से प्राप्त हो जाएगी। तो आपको ज्वाइन कर लेना है। अगर आप चाहते हैं कि आपको नोट्स प्रोवाइड हो जाए तो आप वहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। अगर आपकी कोई क्वेरीज है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, पर आप कुछ भी अननेसेसरी बातें वहाँ नहीं लिखेंगे, आपको ब्लॉक कर दिया जाएगा। ओके, अब क्वेश्चन की ओर देख लेते हैं। डी आर डी ओ गुजरात विश्वविद्यालय में प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करेगा। अब जो डी आर डी ओ है वो गुजरात विश्वविद्यालय में प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करेगा। रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन, इससे क्वेश्चन यही बन जाता है। तो इसका हेडक्वार्टर आपको श्रीहरिकोटा में मिलेगा और जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है जी सतीश रेड्डी जी। ओके, गुजरात विश्वविद्यालय के आगामी doctor A P J Kalam centre for extension and research and innovation में उन्नत रक्षा प्रौद्योगिकी के लिए एक केंद्र स्थापित करने की संभावना तलाश रहा है। गुजरात विश्वविद्यालय में प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित कौन करेगा, ये क्वेश्चन आपके लिए बन जाता है कि कौन गुजरात विश्वविद्यालय में प्रौद्योगिकी केंद्र स्थापित करेगा, तो वो डी आर डी ओ करेगा। डी आर डी ओ से क्वेश्चन बनेगा तो उनके अध्यक्ष पूछे जाएंगे, जी सतीश रेड्डी जी हैं। हरि हरि श्री हरिकोटा आंध्र प्रदेश में इसका मुख्यालय है, ठीक है। और doctor A P J Abdul Kalam centre for extension and research and innovation में उन्नत रक्षा प्रौद्योगिकी के लिए केंद्र स्थापित करने की संभावना तलाश रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेपाल में सर्वाधिक ऊंचाई वाले फैशन शो के लिए गिनीज बुक वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया। ये क्वेश्चन हम आपको वन लाइन में फॉर्म भी कर चुके हैं। नेपाल ने पृथ्वी पर अब तक के सबसे अधिक ऊंचाई वाले फैशन शो कार्यक्रम का आयोजन कर नया गिनीज बुक रिकॉर्ड बना दिया है। माउंट एवरेस्ट फैशन रनवे का आयोजन नेपाल पर्यटन बोर्ड के समर्थन में आरवी डायमंड्स और कासा स्टाइल द्वारा किया गया था। ये छब्बीस जनवरी दो हज़ार बीस को एवरेस्ट बेस कैंप के पास काला पत्थर में तिरपन सौ चालीस मीटर मतलब कि सत्रह हज़ार पाँच सौ पंद्रह फीट की ऊंचाई पर आयोजित किया गया था। अब नेपाल की जो कैपिटल होती है सभी को पता है काठमांडू है। यहाँ के जो प्राइम मिनिस्टर उनका नाम है के पी शर्मा ओली, मतलब खड़का प्रसाद ओली, और यहाँ की जो प्रेसिडेंट है उनका नाम है विद्या देवी भंडारी। नेपाल के साथ हमारे भारत की एक सैन्य अभ्यास होता है, उसे कहते हैं सूर्य किरण, ठीक है। नेपाल ने हमारी करेंसी वहाँ पर इंडियन जो करेंसी है वो बंद कर दी है, ये तो बहुत पुरानी बात हो गई है, तो आपके लिए ये क्वेश्चन बन जाता है। और नेपाल एकमात्र ऐसा देश है जो हमारे भारत से, उत्तर प्रदेश से टच होता है, ठीक है। हर्षवर्धन श्रृंगला को एक नए विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। हर्षवर्धन श्रृंगला को अमेरिका के भारत के दूत के रूप में नियुक्त किया गया। ये भी हम वन लाइन में फॉर्म कर चुके हैं न्यूज, फिर भी हमने इसको रिवाइज कर दिया। ने उनतीस जनवरी दो हज़ार बीस को एक निश्चित दो साल के कार्यकाल के लिए नए विदेश सचिव के रूप में कार्यभार संभाला है। यह विजय गोखले का स्थान ग्रहण करेंगे। तो अब यही क्वेश्चन यही बनेगा सीधा सा अगर पेपर में आता है तो, विदेश सचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है, तो हर्षवर्धन श्रृंगला को विदेश सचिव के रूप में नियुक्त किया गया है। इन्होंने अमेरिका में भारत के दूत के रूप में भी कार्य किया गया किया है। तो अब आपके लिए हमने कल ही पढ़ाया, तो आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं कि अमेरिका के दूत जो बने हैं वो कौन बने हैं, अभी हाल ही में बने हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान वर्ष दो हज़ार उन्नीस का ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द बना। ये भी न्यूज़ फॉर्म हो चुकी है वन लाइन में, इसको हम डिटेल में बता देते हैं। Oxford University Press O U P ने संविधान शब्द को वर्ष दो हज़ार उन्नीस का ऑक्सफोर्ड हिंदी शब्द घोषित कर दिया है। इसने वर्ष में व्यापक रूप से भारतीय संविधान की भावना पर ध्यान दिया, जिसे समाज के विभिन्न क्षेत्रों में अपनाया जा रहा है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडिशा के सी एम ने आभासी पुलिस स्टेशन का शुभारंभ कर दिया है। तो अट्ठाईस जनवरी दो हज़ार बीस को ओडिशा के सी एम नवीन पटनायक ने ओडिशा पुलिस की दो अन्य परिवर्तनकारी परियोजनाओं के साथ एक आभासी पुलिस स्टेशन का आरंभ कर दिया। इसका उद्देश्य क्या है? सरकारी कार्यालयों के साथ मानव इंटरफेस को कम करना है। तीन परियोजनाओं में सड़क दुर्घटना दस मामला दस सड़क दुर्घटना मामला दस्तावेज मॉड्यूल, आभासी पुलिस स्टेशन और मेडिको कानूनी राय प्रणाली शामिल है। क्वेश्चन, अब ओडिशा के बारे में तो जितने फैक्ट बनते थे हमने आपको बता दिए। अब आपको पता होना चाहिए ओडिशा के सी एम कौन है, नवीन पटनायक जी। अगर आपसे राज्यपाल पूछे जाएंगे तो वो हैं गणेशी लाल जी। ठीक है, अब क्वेश्चन अगर एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा जाए तो आपको ये याद रखना है कि किस राज्य में आभासी पुलिस स्टेशन का शुभारंभ किया गया है, तो ओडिशा राज्य में। किसके द्वारा? सी एम नवीन पटनायक की द्वारा। अब इसका उद्देश्य क्या है? सरकारी कार्यालयों के साथ मानव इंटरफेस को कम करना है। ठीक है, अब नेक्स्ट जो न्यूज़ रहेगी वो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया से रहेगी स्पेशल नॉलेज में। तो अब स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के बारे में आज हम पूरी जानकारी ले लेते हैं। स्थापना हुई थी कलकत्ता में अठारह सौ छह में बैंक ऑफ कैलकाटा के रूप में। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है तुरंत से स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नहीं बना, इसका काफ़ी लंबा इतिहास है, तो वो आज हम आपको सारा बता देते हैं। अठारह सौ छह में बैंक ऑफ कैलकाटा के रूप में स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई। मुख्यालय मुंबई के अंदर है। प्रमुख व्यक्ति की बात करेंगे तो रजनीश कुमार है। अध्यक्ष की बात मतलब जो अध्यक्ष हैं, चेयरमैन हैं रजनीश कुमार जी, जो कि अक्टूबर दो हज़ार सत्रह से हैं। दो जून अठारह सौ छह में कलकत्ता में कलकत्ता बैंक ऑफ कलकत्ता की स्थापना हुई। तीन वर्षों के वर्ष पश्चात इसको चार्टर मिला तथा इसका पुनर्गठन बैंक ऑफ बंगाल के रूप में हो गया। अठारह सौ छह में तो बैंक ऑफ कैलकाटा बनी थी, फिर थ्री इयर्स वर्क इन्होंने किया, फिर इनको चार्टर मिला, इसका पुनर्गठन कर दिया गया। तो बैंक ऑफ बंगाल के रूप में दो जनवरी अठारह सौ नौ को इनका पुनर्गठन हो गया। अब ये अपने तरह का एक अनोखा बैंक था जो साझा स्टॉक तथा ब्रिटिश भारत पर बंगाल सरकार द्वारा चलाया जाता था। बैंक ऑफ बॉम्बे और बैंक ऑफ मद्रास की शुरुआत जो हुई थी वो बाद में हुई थी। ठीक है, ये तीनों बैंक के आधुनिक भारत के प्रमुख बैंक तब तक बने रहे जब तक कि इनका विलय Imperial Bank of India, Hindi में कहेंगे इंपीरियल को शाही बैंक, भारतीय शाही बैंक में अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस में नहीं कर दिया गया।
तो अब से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि Bank of Bombay, Bank of Madras और बैंक ऑफ बंगाल को किसके साथ विलय कर दिया गया था? इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया के साथ अट्ठाईस जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को। सन उन्नीस सौ इकतालीस में पहली पंचवर्षीय योजना की नींव डाली गई, जिसमें गांव के विकास पर जोर डाला गया। इस समय तक इंपीरियल बैंक ऑफ इंडिया का कारोबार सिर्फ शहरों तक सीमित था। अतः ग्रामीण विकास के मद्देनजर एक ऐसे बैंक की कल्पना की गई जिसकी पहुंच गांव तक हो, ग्रामीण जनता जिसका लाभ उठा सके। ठीक है, जिसके फलस्वरूप क्या हुआ कि एक जुलाई उन्नीस सौ चवालीस को बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कर दी गई, जिसमें सरकार की हिस्सेदारी कितनी थी? इकसठ पॉइंट पाँच आठ परसेंट। अपनी स्थापना काल में स्टेट बैंक के कुल चार सौ अस्सी कार्यालय थे, जिसमें शाखाएं, उपशाखाएं, तीन स्थानीय मुख्यालय थे, जो इंपीरियल बैंकों के मुख्यालयों को बनाया गया था। उन्नीस सौ छब्बीस में यंग की अनुशंसा पर एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को आर बी आई की स्थापना की गई। ये तो आर बी आई से संबंधित क्वेश्चन हो गया। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना कब की गई थी? एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को, जब कि इसका राष्ट्रीयकरण एक जनवरी उन्नीस सौ उनचास को किया गया। इसका मुख्यालय मुंबई में मुंबई में आर बी आई के पहले गवर्नर जो हैं सर ओसबोर्न स्मिथ हैं, जबकि वर्तमान में इस गवर इसके जो गवर्नर है वो कौन है? शक्तिकांत दास जी। कार्य नोट का निर्गमन वर्तमान में आर बी आई उन्नीस सौ सत्तावन में प्रचलित न्यूनतम रिजर्व प्रणाली के आधार पर दो से लेकर दो हज़ार तक का नोट का निगमन करती है, जबकि एक रुपए के नोट का निगमन कौन करता है? भारत सरकार करती है। अब ये जो चीज़ है वो हमने इसमें इसलिए मर्ज कर दी, इससे काफ़ी क्वेश्चन बन जाएंगे। आर बी आई की गठन तो आपको पता ही है, एक एक अप्रैल उन्नीस सौ पैंतीस को, गवर्नर शक्तिदान शक्तिकांत दास जी। अब क्वेश्चन बनता है कि एक रुपए की नोट पर किसके किसका निगमन होता है? तो भारत सरकार का। दो से दो हज़ार तक पर गवर्नर के साइन होते हैं। आप कभी नोट करना, अगर आपने एक रुपए का नोट देखा हो तो उस पर लिखा होगा भारत सरकार। ठीक है, अब बात करेंगे स्टेट की, तो तमिलनाडु की बात कर लेते हैं। तमिलनाडु की ज़िले जो हैं वो बत्तीस हैं। राजभाषा जो है तमिल है। गठन की बात करेंगे अगर तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो है तमिलनाडु का गठन हुआ। विधानमंडल की बात करेंगे एक सदनीय है। विधानसभा की बात करेंगे दो सौ पैंतीस सीटें हैं। राज्यसभा की अठारह सीटें हैं। लोकसभा की सीटें बताएंगे तो उनतालीस सीटें बताएंगे। ओके, तमिलनाडु की राजधानी जो है चेन्नई है, जिसे पहले चेन्नई कहा जाता था। पड़ोसी राज्य अगर पूछे जाएंगे तो वो है आंध्र प्रदेश, कर्नाटक और केरल, जिससे इसकी सीमा टच होती है। वर्तमान मुख्यमंत्री हैं एडापड्डी के पलानीस्वामी। राज्यपाल की बात करेंगे तो वो हैं बनवारी लाल पुरोहित जी। पशु अगर पूछा जाएगा यहाँ का राजकीय पशु नीलगिरी तहर है। राजकीय पक्षी की बात करी जाएगी तो पन्ना कबूतर जो है वो यहाँ का पक्षी है। नृत्य की बात करेंगे तमिलनाडु की तो भारतनाट्यम है। अगर राजकीय पुष्प की बात करेंगे तो करी हरी है। खेल होता है साधुगुडु। और वृक्ष की बात करेंगे तो वो होता है ताड़। मीनाक्षी मंदिर के बारे में अगर पूछ लिया गया तो वो मदुरई में तमिलनाडु में स्थित है। तट मंदिर मामल्लपुरम जो है वो भी तमिलनाडु में स्थित है। प्रमुख त्योहार की अगर बात करेंगे तमिलनाडु के तो वो पोंगल और नौका पर्व जो होती है वो तमिलनाडु के अंदर पूछा जाता है। उच्च शिखर की बात करेंगे तो दो दो दो, दो बेटा जो है वो उच्च शिखर हो जाएगा। इंटीग्रल कोच फैक्ट्री जो है पेराम्बटूर में है, जो कि तमिलनाडु में अवस्थित है। अब बात करेंगे exam oriented ten most important questions and answers. कौन सी नदी महाराष्ट्र से नासिक में निकलती है? तो वो है ना गोदावरी। किस स्थान पर तेल रिफाइनरी कारखाना है? तो वरोनी में तेल रिफाइनरी कार, कारखाना है, मथुरा के अंदर है। किसके नेतृत्व में उन्नीस सौ छिहत्तर में अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी? तो जॉर्ज वॉशिंगटन के नेतृत्व में अमेरिका को स्वतंत्रता प्राप्त हुई थी। राजस्थान में किस तरह के पेड़ों की पत्तियां पाई जाती हैं? तो छोटे छोटे पत्तियां पाई जाती हैं पेड़ों में। अंजू बॉबी जॉर्ज संबंधित किससे हैं? तो वो एथलेटिक्स से संबंधित हैं। कौन सी विषुवत रेखा जो समानांतर होती है? तो अक्षांश रेखा जो है विषुवत रेखा के समानांतर होती है। प्लासी का युद्ध कब हुआ था? तो सत्रह सौ सत्तावन ईस्वी में प्लासी का युद्ध हुआ। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह में झांसी की रानी लक्ष्मीबाई ने किसके सहयोग से ग्वालियर में विद्रोह किया था? तो तात्या टोपे के सहयोग से उन्होंने ग्वालियर में विद्रोह किया था। अंतिम मुगल शासक बहादुर शाह जफर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो रंगून में इनकी मृत्यु हो गई थी। महात्मा गांधी जी की पत्नी का नाम क्या था? Very easy question, Kasturba Gandhi था। अब बात करेंगे Static gk की। तो स्टैटिक जी में जीके में आपको बता दूं, गूगल के बारे में बात करेंगे। स्थापना हुई थी मेनलो पार्क कैलिफोर्निया में चार सितंबर उन्नीस सौ अट्ठानवे को। संस्थापक कौन थे? सर्गेई ब्रिन और लैरी पेज। मुख्यालय की बात करेंगे कैलिफोर्निया में ही आपको मिल जाएगा, यू एस ए के अंदर। अगर प्रमुख व्यक्ति पूछे जाएंगे सह संस्थापक या सी ई ओ तो वो हैं सुंदर पिचाई जी। एरिक स्मिथ की बात करेंगे तो ये कार्यकारी अध्यक्ष हैं। सर्गेई जो है वो सह संस्थापक हैं। ठीक है, तो ये था हमारा आज का current affair with static G K G S के साथ का वीडियो। अगर आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। आप हमें फेसबुक और इंस्टा पेज पर भी फॉलो कर सकते हैं। अगर आप हेलो और टिकटॉक ऐप यूज करते हैं तो आप वहाँ पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। आप अगर शेयर चैट और डेली मोशन यूज करते हैं वहाँ पर भी हमें फॉलो कर सकते हैं। ट्विटर पर भी आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हर जगह आपको हमारा अकाउंट तैयारी beginners की के नाम से मिल जाएगा। ओके, और अगर आपको पी डी एफ चाहिए तो टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कीजिएगा, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ठीक है, और आपको मैं टाइमिंग बता देती हूँ हमारे वीडियोस की, सात से आठ बजे के बीच में हमारा वीडियो अपलोड हो जाता है, तो सभी लोग इस टाइमिंग में वीडियो वॉच कर लिया कीजिए। अगर ज़्यादा आठ से ज़्यादा जाएगा तो ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेंटी मिनट एबव जाएगा, इससे आगे नहीं जाएगा। ठीक है, सात से आठ बजे के बीच में आप हमारा वीडियो वॉच कर लिया कीजिए, क्योंकि टाइमिंग बिल्कुल फिक्स टाइमिंग हम नहीं बता सकते हैं, ड्यू टू कुछ भी इशू हो सकता है मेरा। ठीक है, तो thanks for watching, do like subscribe and share. और अपना ख्याल रखिए, अपने परिवारीजनों का ख्याल रखिए, हासिल कर लेंगे मुकाम अपना, ऐसा जुनून रखिए और अपनी तैयारी के लिए निरंतर आगे बढ़ते रहिए, अपनी सफलता को प्राप्त कर दिए कर दीजिए और अपना और अपने परिवार का नाम रोशन कीजिए। Thank you for watching.